उससे पहले आज के बिग स्टॉक्स। हाँ, आज रडार पे कौन कौन से?
आज हम तीन स्टॉक्स ले रहे हैं बिग स्टॉक्स में।
ओके,
सबसे पहले coal india. हमने शुरू में थोड़ा सा हिंट दे दिया था, हर पैमाने पर शानदार नतीजे coal india के, एटलीस्ट नंबर्स में कोई दिक्कत नहीं है। और coal india वैल्यूएशन के हिसाब से भी सस्ता है, प्लस डिविडेंड यील्ड भी है यहाँ पर। देखिए, एक होते हैं P S Us S J V N जैसे, I R F C जैसे, एक होते हैं P S Us Coal India जैसे। यहाँ पर आपको डिस्टिंक्शन करना आना चाहिए। Coal india में अगर आपको बीच में करेक्शन दिख भी जाएगी तो भी इवेंचुअली आपका पैसा बनेगा, ये मतलब एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। 18% मुनाफा बढ़ा आशीष, 500 से ज़्यादा करोड़ की बीट है यहाँ पर, रेवेन्यू में करीब करीब हज़ार करोड़ की बीट है और मार्जिन देखिए 31.5%। जेफरीज ने प्राइस टारगेट दिया है साढ़े पाँच सौ का, साढ़े पाँच सौ का प्राइस टारगेट दिया, उन्होंने ईपीएस एस्टिमेट बढ़ाया चार से नौ परसेंट, चार से नौ परसेंट ईपीएस एस्टिमेट बढ़ाया। 8 टाइम्स पे ट्रेड करता है Coal India, 8 times F Y twenty five के हिसाब से, इतनी बड़ी रैली के बावजूद। और डिविडेंड यील्ड भी देख लीजिए आप Coal India की, तो मेरे ख्याल से Coal India आज चलना चाहिए। अगर आज नहीं चला Coal India तो दिक्कत है। दूसरा मैं लेके चल रहा हूँ पीआई इंडस्ट्रीज। मुझे कल हैरानी हुई थी कि पीआई इंडस्ट्रीज कल क्यों नहीं चला। फ्रैंकली मुझे लगा कि शायद मार्केट मैनेजमेंट की कॉन कॉल की वेट कर रहा होगा या कुछ सुनना चाह रहा होगा कि भाई ये नंबर्स सस्टेनेबल हैं या नहीं है, क्योंकि अच्छे नंबर्स पर जब स्टॉक ना चले तो मुझे दिक्कत होती है। मैंने आज इसको फिर ग्रीन में लिया है क्योंकि अब ब्रोकरेजेस ने नंबर्स पढ़कर सब कुछ करके एक प्राइस टारगेट्स दिए हैं। एच एस बी सी ने 4100 का प्राइस टारगेट दिया है, जेफरीज ने 4165 का प्राइस टारगेट दिया है। तो अगर कोई पोजीशनिंग रही हो, कुछ रहा हो, तो मेरे ख्याल से कल निकल गया होगा और आउटलुक पॉजिटिव है इसके लिए। और मैं अगेन एक चीज़ बोल रहा हूँ कि वीक सेक्टर में जो कंपनी अच्छे नंबर्स देती है, जैसे आरती चला फाइनली, आरती 2-3 दिन चला, तो इसके लिए पीआई इंडस्ट्रीज़ पर मैं एक पॉजिटिव व्यू लेकर चल रहा हूँ। फाइनली एक मेरा एक ऑल टाइम फेवरेट जो स्टॉक रहा है जी एम आर एयरपोर्ट्स, इसको मैं ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ। कल एम एस सी आई का जो रिव्यू आया उसमें हमको यतिन ने ऑलरेडी प्रिपेयर कर दिया था कि कौन-कौन से स्टॉक्स इंक्लूड होंगे। एक स्टॉक जो थोड़ा सरप्राइजिंग फैक्टर रहा वो है जी एम आर एयरपोर्ट्स, और यहाँ पर three, three times price to मतलब एवरेज डिलीवरी वॉल्यूम्स वाला इंक्लूजन है और 2000 मतलब जो पैसेंजर ट्रैफिक डेटा वो भी बहुत शानदार रहा है। तो इसके लिए जी एम आर एयरपोर्ट्स मेरे रेडार पर ध्यान रखिए, लेकिन मार्केट के मूड और सेंटीमेंट पे ध्यान रखिए क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। अगर वही ख़राब है तो फिर चाहे न्यूज़ अच्छी हो या ख़राब हो उससे कुछ इतना फ़र्क पड़ेगा नहीं। लेकिन अभी के लिए मैं 3 स्टॉक्स लेके चल रहा हूँ, बाई चांस तीनों ग्रीन में।
तीनों ग्रीन में, तीनों आज के बिग स्टॉक्स। कौन से? दिग्गज Coal India, जिस निफ्टी के नंबर्स पे खुलते ही हमें रिएक्ट करना है। पीआई इंडस्ट्रीज अच्छे नंबर्स पे कल थका हुआ स्टॉक था, दो ढाई परसेंट दबाव में ही था मेरे ख्याल से आज, लेकिन फिर रडार पर रखिए, हो सकता है result related adjustments play out हुए हो, लेकिन नंबर्स स्ट्रांग थे, ब्रोकरेजेस का थम्स अप आता हुआ, और जीएमआर एयरपोर्ट्स अपने एमएससीआई इंक्लूजन के चलते आज फिर आवाज के रडार पे।